हमारे बाहर भी पानी जमा हो गया है वी वर्स और आज सुबह से हमारे कराची में जो है न बारिश हो रही है असलाम अलेकुम मेरे वीवर्स कैसे हैं आप सब उमीद करता हूँ आप सभी खेर खरिया से होंगे वेलकम तू बेद माय अधर व्लग और आज का मोसम कुछ इस तरीके का है हमारे कराजी में आपको दिखाते हैं वीवर्स यह देखें वीवर्स पूरा हमारा शेड जो है न ग गिला गिला हो गया पूरा गंद कच्रा मच गया है और यह देखें यहां पानी जमा हो गया है और हमारे पूदे तो बहुत प्यारे लग रहे हैं और ये देखें और ये देखें हमारे बहार भी पानी जमा हो गया है वीवर्स और आज सुबह से हमारे कराची में बारिश हो रही है मौसम बहुत प्यारा हो गया है और वीवर्स दूसरी चीज ये बतानी थी जो हमारे शेरी और शेरी उसको आज बोक्स लगाना है आज बोक् जा रहें growing ओते जा रहें और कोक्टेल के जो अंडे आये हुए वह वीवर्स वह भी चेक करते हैं उन अंडों में बच्चे बने हैं जा नहीं बने वह दिखाते हैं आपको अब सबसे पहले चलते हैं रिबिट्स के बच्चे दिखाते हैं फिर इंशाला जो है ना शेरी और च चेरी को और बच्चे आपको दिखाते हैं रिबिट्स के और एक दूसरी बात बतानी थी यह देखें बेल हमारी कितने प्यारी लग रही है और मुझे तो प्यारी लग रही थी तब ही मैंने आपको दिखाई अभी चलते हैं वीवर्स अंदर आपको दिखाते हैं रिबिट तो वीवर्स अभी मैं जो एना वीडियो पहले बना रहा हूँ फिर इंशाला सफाई भी करनी आज बहुत काम है मुझे और चलते हैं अभी पहले बच्चे दिखाते हैं फिर यह बोक्स जो इना वीवर्स लगाना है यहां पर इनको यहीं रखेंगे थोड़ा सा यू चेंज करतेंगे बोक्स का इस तरफ आ जाए जिसे हमारे रेबट्स के बच्चे देखने में आसानी हो औरे एक प्चा काम गया वीवर्स अभी तो चार बच्चे थे ओ इस कपड़े म फसा हुए एक बच्चा यह देखें कितने प्यारे बच्चे हैं माशाला माशाला वीवर्स देखें चार बच्चे अच्छे से ग्रोविंग हो रहे हैं अच्छे से बड़े हो रहे हैं माशाला देखें कितने प्यारे हैं बच्चे हमारे रेबिट्स के यह देखें वीवर् अभी जो हिना चलते हैं वीवर्स अभी जो हिना बोक्स लगाने की त्यारी करते हैं इसमें इसको गमा के जो हिना लगाते हैं जैसे हमारे फेरीध, और चेरीध की प्यारे प्यारे क्यों सबक्शे आये हमारे पाक बहुत ज्यादा बढ़omina दिए बच्टे और जाये और ये हमारी जो है ना, जैक फीजी भी जो है ना जल्डी से जैसे बच्चे करें, अल्लoph करें जल्दी बच्चे करें. अनको मेडिशनतों मेने दीए अब आप आल्ला खेर करेगा इन्छालाँ जल्दी से बच्चे आ जाएंगे. वीवर्स शेरी और चेरी के केज को कुछ इस तरह केसे हमने भुमा दिया है यहीं पर जैसे बच्चे हम देखने हमें आसानी हो इसलिए हमने यहीं पर ही रखा है वीवर्स मूबाइल को बं करना पड़े गा तो वीवर्स अभी हमने बोक्स लगाया है और हमारी जो एना चेरी बोक्स को अंदर देखना शुरू कर दिया है वीवर्स इंशाला जल से जल फिर से हमारी चेरी अंडे ले करेगी इंशाला बोक्स जो एना हमने लगा दिया है और बोक्स को देखे ही जा रही हमारी शुरू चलो वीवर्स तो अब चलते हैं उस तरफ, उस तरफ की भी सूरत एहाल आपको दिखाते हैं वीवर्स उस तरफ जाने से पहले न हमारी डख्स देखें कितना खुश हो रही हैं यहां पानी जमा तो हो गया है, इनके लिए मज़े हो गया है और जोएना हम जोएना वीवर्स यहां से पानी यह निकाल देंगे क्योंकि अंदर की तरफ जा रहा है यह देखें यहां से पानी जोएना नीचे से सेम हो रहा है अंदर की तरफ जा रहा है अब जो एना चलते हैं वीवर्स अंदर की भी सूरत और हाल दिखाते हैं आपको यहां भी जो एना पानी पानी हो गया है ओए-ओए यह देखें गेड़ की जो एना बड़े मुश्किल से खु़ज़ा वीवर्स देखें यहां भी गंदगी हो गहीं इंशाला ये भी सफाई करते हैं अभी और चलते हैं अभी जो है ना हम आपको अलवीनो के बेबी दिखाते हैं वीवर्स प्यारे से अच्छे से ग्रोविंग हो रहे हैं चलो वीवर्स ये देखें अलवीनो के बेबी माशाला अच्छे से ग्रोविंग हो रहे हैं अच्छे से एक्टिफ हैं माशाला से देखें वीवर्स अच्छे से एक दूसरे के उपर बेठें अभी मैं तुम्हें निकाल के भी दिखाता हूँ यह देखें वीवर्स और यहां एक बेबी देख रहे हैं आप रेड आईज आया है माशाला से जो है ना हमारे पास फर्स टेम अलबीनो ने रेड आईज बच्चा निकाला है यह देखें रेड आईज एक अलबीनो हमारा और अच्छे से ग्रोविंग हो रहे हैं बस दौा करें जल्दी जल्दी यह बच्चे करें फिर इंशाला जो है ना इंशाला यह बोक्स निकाल देंगे वीवर्स इनकी सफायां करेंगे ब आज बारिश होई है तो मौसम अच्छा हो गया तो आगे जो है ना इंशाला रेश्ट देना है अभी चलते हैं वीवर्स जो है ना हम कोक्टेल के जो अंडे आए हुए ना वो भी आपको चेक करवाते हैं उसमें देखते हैं बच्चे बने हैं जा नहीं बने हैं कोक्टेल क कमचे करेंबों हैं तो हमने सोचा अभी रहने देते हैं काफीम मेने काम भी कर लिया पर भी कोक्टेल आज पौन रहे सींडिये है मुहां गंद हो गया, तो हमने इनकी ट्वे cum saaf की थी, हमने बॉला गिला-गिला है इनको मज़नी आएगा, कोक्टेल का बहुत इंतजार किया, कोक्टेल बाहर ही नहीं आ रहे हैं, तो हमने सोचा अभी जोएना वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जोएना सफाई करते हैं, इतनी देर हो गई है, यह सफाई कर रहा था, वो सफाई की, फिर भी हमारे कोक्टेल बाहर नहीं आए, तो हमने सोचा जोएना अभी जोएना इसको छोड़ देते हैं, नेक्स्ट वीडियो में जोएना देखेंगे और अंडे चेक करेंगे, आपको भी दिखा और हमारी डग का जो पानी यहां ख़ड़ा था ना वीवर्स हमने निकाल दिया है, काफी पानी अभी जोएना डग जोएना इस वाले पानी पर हमला कर दिया है, वहां से पानी खतम हो गया है, इनका तो इस वाले पानी पर हमला कर दिया है, और हमने यह वाले मर्गियां भी और नसली बच्चे आएं हमारे पास वीवर्स और यह देखें हमारे यह जो male rabbits थें, वहाँ से हमने यहां shift कर दियें, की हमारे female की फेर ना pregnancy हो जाए हमने यहां shift कर दियें, और यह देखें वीवर्स यहां भी अभी सफाही करना बाती है, देखें कितना गंद मचा हुआ है, ब बारिश की वज़ा से बहुत कंदगी हो गई है तो इंशाला ये भी सफाई करेंगे अभी हमारे पोदे जो है ना बहुत प्यारे लग रहे हैं बारिश की वज़ा से देखें पोदे साफ हो गए हमारे फूल खिले खिले और पोदे खिले खिले नजर आ रहे हैं देखें वीव ये थोड़ा सा और बड़ा हो जाए फिर इन्शाला इसकी जो उपर वाली जी उपर बढ़ने वाला है ना वो कार देंगे नीचे से जो एना हम गोल बना देंगे इसको जैसे व्यूर में अच्छा लगे बहुत प्यारा लगे हमारा ये पोदा और ये भी जो है ना ये देखे जरूर कर देना मिलते हैं इंशाला अगले विलोग के साथ अल्ला हाफिश